अरे द्रोपती रानी छता पर घड़ी द्रोपती नारी हो द्रोपती चता पर घड़ी वार महल को करेजनमा देग रही और कि मार मिल एंजाए रहो हो छहाए आतु से मुझे पहले हुँ ही मैंने पहले के दिया । तो द्रीयोदर ने जानी हमें जा लगत हुए जहां पानी वरो है पानी तो द्रीयोदर ने छाला है हुमारी द्रीयोदर बाड़ से गिर परो द्रोपती ताली पीट करके हसी और पोनी आतम तक मैं ये सुनती थी लेकिन आज देखे लो आगम से का यारे द्रोपती पीटी हसी ताली जोपती पीटी हसी ताली आये बहे अंदा के अंदा द्रोपती ताले जईया आए अंदा के अंदा द्रोपती मारी रही तहाने गहिया द्रोपती ताली पीडिया समझेगे अंदे घंदेई फैदा होते हैं ओत्रियो धन्हें इतनी बात सुनी आगे खूल जैसे लाल हो गई दर्यादान बड़ा हो ट्रोपती जा यही अंदा अगर तुझे एक दिन भी सबा में नगिन ना करे आए तो मेरा नाम भी द्रियोदन नहीं इतना कहकर गए द्रियोदन सगुनी के पास में पहुंचों सगुनी का लोगों का बात है भाण जी एए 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 जब मूं के सा उतारे बैटे हो द्रियोदन के लगा ममा जी है जुस पंचाली ने मुझे अंदे के अंदे का मुझे बहुत फिच्चत किया सगुनी का लोगों लला ची कहरे हो है कुछ बात बता द्रियोदन के लेगा कुछ ऐसा उपाई करो जो अंभी सबा में पंचाली को नंगा कर सके तो सगुनी का लगों का उतरा से जुआ में बैटा लेओ तुम जानते हों पासे कैसे लगाते हैं बोले ठीक है आत्रियोदन ने चिठी लिग दी पांचों पांडवों को बुला लिया और का चलो भाईया जुआ खिले दरमराज बोले हम जुआ नहीं खेलते हैं तुम बताया गया जुआ की तैयारिया होने लगे और ये शर्वड़ भुया साक्ष जी नंगला भगु से ये मुझे 101 मुत्राइं भिजबा रही हैं अपने चड़ों का दास बना ले अभी सुनाएंगे ठीक है थोड़ा बेट करो अब परिची जी इदर बताया गया फिल भी दुनिया वालों ने गाना गाया उसी के उपर मैंने ये बनाया कि एक कतिना सगुनीने देखो ऐसी